फूलों वाले पौधे तो सब लगाते हैं, लेकिन जब हम यूट्यूब पे वीडियोस देखते हैं, उसमें देखते हैं कि सबने फूलों वाले पौधे तो लगाए, साथ में सब्जियां भी लगाई हैं और उनको सब्जियां मिल भी रही है, तो हमें भी मन करता है कि हम भी अपने गार्डन में सब्जियां लगाएं तो ऑर्गेनिक सब्जियां मिले। लेकिन डर लगता है कि अगर हमने ये सब लगाया और सफल नहीं हुआ तो हमारी सारी मेहनत बेकार हो जाएगी। तो अगर आप बिगिनर हैं तो सबसे पहले जो बहुत आसान होती है उस तरह की सब्जियां लगाएं, जैसे मेथी है, पालक है, धनिया है, मतलब कि leafy vegetables, पत्तेदार सब्जियां जो होती है उसको आप लगाएं, बहुत आसानी से लग जाएगी और आप अपनी गार्डनिंग शुरू भी इस तरह से कर सकते हो। तो आज मैं आपके साथ यही शेयर कर रही हूँ कि हम पत्तेदार सब्जियाँ leafy vegetables किस तरह से लगा सकते हैं। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं रश्मि स्वागत करती हूँ आप सबका Nirmay's garden में। देखिए, मैंने ये ग्रो बैग रेडी करके रखी हुई है जिसमें मैंने मिट्टी के साथ कंपोस्ट मिलाई है और मिट्टी में मेरे पहले से ही रिवर सैंड मिली हुई है। तो आप जो भी मिट्टी बनाओ वो हल्की होनी चाहिए, भुरभुरी होनी चाहिए, चिकनी मिट्टी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि कोई भी प्लांट चिकनी मिट्टी में अच्छी तरह से ग्रो नहीं होता है। मैं इसमें नीम खली मिलाना भूल गई थी, तो मैं एक एक मुट्ठी नीम खली दोनों ग्रो बैग में मैं मिला रही हूँ ताकि और अच्छे से इसे मिक्स कर रही हूँ ताकि इसमें हम जो भी बीज लगाएंगे वो ख़राब नहीं होंगे हमारे और अच्छे से जर्मिनेट भी होंगे। लीफी वेजिटेबल को बहुत गहरे पॉट की ज़रूरत नहीं होती है, हाँ, लेकिन उसकी चौड़ाई होनी चाहिए। जितनी ज़्यादा चौड़ाई होगी उतनी ही आप ज़्यादा भाजियाँ उगा पाओगे। तो आप देख रहे हो मेरी जो ग्रो बैग है उसकी जो गहराई है वो छः इंच की है। तो आप पाँच इंच से लेके आठ इंच तक की जो गहराई वाले पॉट होते हैं उसमें आप भाजियाँ बहुत आसानी से लगा सकते हो। तो चलिए सबसे पहले लगाते हैं धनिया। धनिया के जो सीड होते हैं वो थोड़े से हार्ड होते हैं, तो मैंने उसको रात में भिगो दिया था पानी में। ये हाइब्रिड सीड है, तो इसे मैंने भिगो दिया ताकि जो भी उसका आउटर कवर है वो थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए, तो जर्मिनेट वो जल्दी से हो जाएगा। आप ऐसे भी उसे सो कर सकते हो, लेकिन उसमें फिर जर्मिनेशन में बहुत दिन लग जाते हैं। इस तरह से सोक करके हम लगाएंगे तो जर्मिनेशन थोड़ा सा जल्दी हो जाएगा। तो देखिए इस तरह से मैंने पूरा सारा पानी निकाल लिया है और अब इस ग्रो बैग में हम उसे ऊपर से ही स्प्रिंकल करके थोड़ा-थोड़ा हर जगह पे गैप गैप में करके हम स्प्रिंकल कर देंगे ताकि सारे जो बीज है वो एक जगह पे इकट्ठा ना हो, इस बात का ध्यान रखें। आप अच्छी तरह से फैला दीजिए बीज को ताकि बीज जब ग्रो हो तो उसे अच्छे से जगह मिले और वो अच्छे से ग्रो हो पाए। धनिया को उगाने के लिए आपके घर में अगर साबुत धनिया पड़ा हुआ है तो उसको भी आप यूज़ कर सकते हो। उसको हल्का सा क्रश करके दो भाग में दो भाग में कर लीजिए और फिर उसे आप भिगो दीजिए और उसी को आप ग्रो कर सकते हो। वो भी बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। देखिए, मैंने सारे जो सीड है उससे मैंने स्प्रिंकल कर दिए हैं। आप देख सकते हो, एक जगह पे नहीं करने हैं, सारे पूरे में ही हमें स्प्रिंकल करना है। थोड़े से गैप में रहना चाहिए ताकि जब वो ग्रो हो तो उसे अच्छे से जगह मिल सके। और फिर उसके ऊपर हल्की हल्की मिट्टी की परत और लगा लेनी है ताकि जो सारे हमने बीज स्प्रिंकल की है वो ढक जाए। बहुत मोटी परत नहीं करनी है, सिर्फ जो हमने बीज डाले हैं उसे हमें ढकना है, क्योंकि धनिया के जो बीज होते हैं वो बहुत छोटे होते हैं, इतने बड़े नहीं होते। तो अगर हमने बहुत ज़्यादा मोटी परत लगा दी तो फिर उसे आ, मिट्टी में से बाहर आने में दिक्कत होगी। तो हमें सिर्फ उसके बीज ढक जाए उतनी ही परत लगानी है और उसके बाद हल्के हाथ से मिट्टी को दबा देना है। पानी कैसे देना है ये मैं आपको लास्ट में बताऊंगी। अब चलिए लगाते हैं मेथी के बीज। मेथी के जो बीज है वो भी हम अपने घर में जो मेथी होती है उसी से हम उगा सकते हैं। तो उसके लिए आप मेथी के बीज ले लीजिए और उसको आप पानी में अगर भिगोना चाहो तो भिगो दीजिए। अगर ऐसे भी मेथी आप लगा लोगे तो भी वो छः से सात दिन में जर्मिनेट हो जाती है। तो अगर भिगो देंगे तो तीन से चार दिन में जर्मिनेट हो जाएगी। तो मेथी को भी आपको अगर आप इस तरह से लगाना चाहो तो इस तरह से लाइन करके भी लगा सकते हो, या फिर जैसे हमने धनिया लगाया उस तरह से उसको स्प्रिंकल करके भी लगा सकते हो। तो दोनों ही तरह से आप मेथी को लगा सकते हो, बहुत आसानी से मेथी भी लग जाती है। इस तरह से मेथी को मिट्टी में डाल के हल्के हाथों से मिट्टी को उलट-सुलट कर दीजिए, पूरे ही सारी जो मेथी है वो मिट्टी के अंदर चली जाएगी। अगर आपकी मिट्टी गीली है तो फिर आप उसके ऊपर से थोड़ी सी मिट्टी डाल दीजिए और जो बीज है उसे कवर कर दीजिए। और अब लास्ट में हम लगाते हैं पालक के बीज। ये बीज मैंने लास्ट ईयर जो पालक लगाई थी उसमें से ही बीज हार्वेस्ट किए हैं और मैं यही लगाने वाली हूँ। आप किसी भी लोकल सीड शॉप से अच्छी क्वालिटी के पालक के बीज लाए, फिर उसे आप लगा लीजिए, या फिर आप ऑनलाइन भी मंगवा सकते हो। ऑनलाइन भी पालक के बीज आपको मिल जाएंगे। तो पालक के बीज लगाने के लिए मैंने देखिए इस तरह से एक लाइन लाइनें लगाई है, तो हल्का सा गड्ढा किया है मतलब, और उसमें मैं मैं पालक के बीज लगा रही हूँ। यही प्रोसीजर आप मेथी में और धनिया में भी कर सकते हो और इसको आप स्प्रिंकल भी कर सकते हो। तो आप जैसे भी चाहो उस तरह से अपने बीज लगा सकते हो। ये लीफी वेजिटेबल बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है। तो मैंने इस तरह से हल्का सा मिट्टी में गड्ढा किया है और उसमें मैं सारे बीज लगा रही हूँ।
और उसके बाद साइड साइड से जो मिट्टी है उसको बीज के ऊपर आप चढ़ा दीजिए ताकि जो भी हमारे बीज है वो सारे मिट्टी से कवर हो जाएँ। तो इस तरह से बहुत आसान है मेथी धनिया पालक को लगाना। लेकिन जो ध्यान रखने वाली बात है वो है इसमें कैसे हम पानी देंगे। पानी अगर आपने डायरेक्ट मग्गे से या फिर डायरेक्ट पाइप से दिया तो जितने भी हमारे बीज हमने बोए हैं वो सारे ऊपर आ जाएंगे, क्योंकि वो ऊपर ऊपर ही है, हमने ऊपर बहुत ऊपर उसमें मिट्टी की लेयर नहीं की है, बहुत मोटी लेयर नहीं की है, तो ऊपर ऊपर ही बीज लगे हुए हैं। तो जब हम पानी देते हैं तो उसे बहुत हल्के हाथों से देना होता है। जब भी आप पानी दे तो पाइप के नीचे या फिर मग्गे के नीचे आप इस तरह से हाथ रखिए और जो पानी का फ्लो है वो भी थोड़ा सा धीमा रखिए ताकि बहुत तेज़ प्रेशर से जो भी बीज है वो ऊपर ना आ जाए। इस तरह से हल्के हाथों से पानी देने देने से जो भी हमारे बीज है वो अंदर अंदर ही सेट होंगे, वो ऊपर नहीं आएंगे। अगर ऊपर आ भी जाते हैं तो आप थोड़ा सा उसमें उसके ऊपर से थोड़ी सी और मिट्टी डाल दीजिए। तो बस इतना आसान था मेथी धनिया पालक लगाना। अगर वीडियो थोड़ा सा भी यूज़फुल लगा हो तो लाइक कमेंट शेयर कीजिए और बेल आइकन प्रेस करके सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.